नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले एक नजर आज की टॉप हेडलाइंस पर। ईडी की कार्रवाई में बंगाल से जब्त हुए 3000 करोड़, इन संपत्तियों को लेकर केंद्र सरकार की बड़ी तैयारी। पीएम मोदी बोले, गरीबों को लौटाया जाएगा पैसा। राउज एवेन्यू कोर्ट से केजरीवाल को बड़ा झटका, 1 अप्रैल तक बढ़ाई गई रिमांड, 4 दिन में कई नेताओं से होगा आमना सामना। चुनाव से पहले कांग्रेस को Delhi high court से बड़ा झटका, आईटी के फैसले के खिलाफ याचिका खारिज, अभी फ्रीज रहेंगे बैंक अकाउंट। लोकसभा चुनाव से पहले बवाल, महाराष्ट्र में इंडिया गठबंधन पर लटकी तलवार, उम्मीदवारों की अलग-अलग घोषणा से sharad pawar नाराज। 600 वकीलों ने सीजेआई को लिखी चिट्ठी, कहा न्यायपालिका पर दबाव डालने की कोशिश कर रहे हैं कुछ लोग। सबसे पहली खबर में बात पीएम मोदी की। केंद्र सरकार अब बंगाल में ईडी के तरफ से जब्त की गई करीब 3000 करोड़ रुपए की अवैध संपत्तियों और राशियों को गरीबों को लौटाने की तैयारी कर रही है। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसकी जानकारी दी है। बता दें कि बंगाल के नादिया जिले की कृष्णानगर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ रही भाजपा प्रत्याशी राजमाता अमृता राय से टेलीफोन पर बातचीत के दौरान पीएम मोदी ने ये बातें कही है। पीएम ने कहा कि वह उन कानूनी विकल्पों पर काम कर रहे हैं जो ये सुनिश्चित कर सके कि बंगाल में शिक्षकों, क्लर्क की नौकरी आदि के लिए रिश्वत के तौर पर जिन गरीबों का पैसा लूटा गया है वो उन भ्रष्टाचारियों की जब्त संपत्तियों के जरिए उन तक वापस पहुंच जाए। पीएम मोदी की एक बड़ी,
देखिए, बड़ा ही हैरत अंगेज ऐलान है ये, क्योंकि प्रधानमंत्री ये कह रहे हैं कि बंगाल में 3000 करोड़ रुपए जो है हमने जब्त किए हैं भ्रष्टाचारियों के, उसे हम गरीबों में बांट देंगे। ये शुरुआत होगी एक नए किस्म की राजनीति और नीति की।
जी।
ईडी ने तो 1,30,000 करोड़ रुपए पूरे देश में जब्त किए, क्या गरीबों को लौटाया जाएगा?
क्योंकि नीति अगर बंगाल के लिए बनेगी तो पूरे देश के लिए भी बनेगी। और ये अगर हुआ तो आप समझिए, भ्रष्टाचार के खिलाफ जो प्रधानमंत्री मोदी ने यलगार किया था लाल किले से कि भ्रष्टाचार को खत्म करके मैं सांस लूंगा, ये आंदोलन, इसमें जनता का भी की भी हिस्सेदारी हो जाएगी। मतलब जो पैसा इन भ्रष्टाचारियों ने गरीबों से लूटा है, देश का पैसा, वो वापस गरीबों के पास जाएगा। इससे बड़ी चीज कुछ नहीं हो सकती। और मुझे लगता है प्रधानमंत्री मोदी अगर ये हर जगह अपने भाषणों में चुनाव प्रचार के दौरान कहेंगे, 400 पार जो है ये एक छोटा आंकड़ा होगा।
जी, अगली खबर में बात केजरीवाल की। दिल्ली राउज एवेन्यू कोर्ट से अरविंद केजरीवाल को बड़ा झटका लगा है। कोर्ट ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के रिमांड और चार दिन बढ़ा दी है। ईडी ने सुनवाई के दौरान सात दिन की रिमांड मांगी थी, क्योंकि ईडी का कहना है कि केजरीवाल ने सीधे सीधे सवालों के जवाब नहीं दिए हैं। हमें और कुछ नेताओं से सीएम का आमना सामना करवाना है और पूछताछ करनी है। फिलहाल एक अप्रैल तक कोर्ट ने रिमांड की तारीख बढ़ा दी है। राउज एवेन्यू कोर्ट से आज केजरीवाल को बढ़ा
यही होना ही था। It's an open and shut case. घोटाला हुआ है, हुआ है। प्राइवेट प्लेयर्स को आपने फायदा पहुंचाया, पहुंचाया है। हवाला से पैसे आए हैं, आए हैं, तो उसमें बचने की उम्मीद कहां है? ये तो केजरीवाल ये सारा तमाशा कर रहा है, कैसे अपनी पत्नी को मुख्यमंत्री फिर से बना दे। कल सुनीता केजरीवाल बता रही थी कि केजरीवाल जी की का शरीर जो है वो ED custody में है, आत्मा जो है आंख बंद कीजिएगा दिख जाएगा। तो केजरीवाल को उन्होंने भूत बना दिया और यह भी कह डाला कि आज कोर्ट में केजरीवाल बहुत बड़ा खुलासा करने वाले हैं। यही कहा था ना कल। कहां हुआ खुलासा? क्या खुलासा हुआ? एक भी बात, एक भी चीज जो केजरीवाल ने कोर्ट में कही, ये तो पहले दो साल से ये टेप रिकॉर्डर जो है वो चल रहा है। तो कहने का मतलब ये है केजरीवाल ने अपनी पत्नी को भी आम आदमी पार्टी के तमाम जो उसके चट्टे बट्टे हैं, झूठ बोलने की ट्रेनिंग जो है इसने बराबर दे दी है, या फिर अपनी पत्नी से भी झूठ बुलवा रहा है अपनी घटिया राजनीति। अभी ये निकलने वाला नहीं है। बहुत सारे लोगों को दिल की धड़कनें बढ़ जाती है, कहीं बाहर तो नहीं आ जाएगा, नहीं आने वाला। बाहर आने का कोई सीन ही नहीं है, क्योंकि सबूतों का अंबार है इसके खिलाफ।
जैसे सिसोदिया नहीं निकल पा रहा है, संजय सिंह नहीं निकल पा रहा है, विजय नायर नहीं निकल पा रहा है, केजरीवाल का भी यही हश्र होगा। वैसे एक जानकारी मैं आपको और भी दे दूं कि तिहाड़ जेल के अंदर कल एक स्पेशल मीटिंग बुलाई गई थी, जिसमें वहां यह तय किया गया है कि केजरीवाल को कौन से कमरे में रखा जाएगा। वहां ऑलरेडी तैयारी चालू हो चुकी है।
जी, इस खबर में बात कांग्रेस को लगे झटके की। Delhi high court से कांग्रेस पार्टी को आज बड़ा झटका लगा है। कोर्ट ने टैक्स अधिकारियों के कांग्रेस के खिलाफ चार साल की अवधि के लिए टैक्स रीअसेसमेंट कार्रवाई शुरू करने को चुनौती देने वाली याचिकाएं खारिज कर दी। इसके साथ ही अब कांग्रेस के बैंक अकाउंट भी कोई फैसला आने तक फ्रीज रहेंगे। Delhi high court की बेंच ने अपने आदेश में कहा कि कांग्रेस के खातों में कई बेहिसाब लेन देन थे। आयकर अधिकारियों के पास उनके पुनर्मूल्यांकन की कार्रवाई शुरू करने के लिए पर्याप्त और ठोस सबूत मौजूद थे। इनके आधार पर कार्रवाई शुरू की गई। कांग्रेस पार्टी को भी आज बहुत बड़ा झटका लगा।
बहुत बड़ा झटका, इनका तो प्लान ही खत्म हो गया। एक लाइन में राहुल गांधी, सोनिया गांधी, खड़गे, सारे लोग आकर के कि डेमोक्रेसी की मौत हो गई, हमारे हमारे खाते को जो है बंद कर दिया गया। हालांकि बंद नहीं किया गया, मैं आपको बता देता हूं कि क्या एग्जैक्ट पोजीशन है। लेकिन ये रो रहे थे, राहुल गांधी ने कहा हम तो ट्रेन का टिकट भी नहीं ले पा रहे हैं, तो अभी रैली होगी, कैसे जाओगे, कहां से आएगा पैसा? जो बात आप कहते हो कम से कम चार बार सोच भी लिया करो। हाईकोर्ट गए, हाईकोर्ट में कहा गया कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने जो काम किया बिल्कुल सही किया है, बहुत लेन देन जो है उसमें फर्जीवाड़ा किया हुआ है। और कांग्रेस पार्टी हो, फर्जीवाड़ा ना करे तो फिर कांग्रेस पार्टी कैसी? अमाउंट, पूरे अकाउंट को फ्रीज नहीं किया गया है, उसमें जो देनदारी है इनकम टैक्स की, उस पैसे को फ्रीज कर दिया गया है कि इतना पैसा तो कम से कम बैंक अकाउंट में रखना पड़ेगा आपको, बाकी के पैसे को आप इस्तेमाल कर सकते हो जहां कहीं भी। लेकिन ये केजरीवाल वाली बीमारी है, कैसे किसी को चोटी काटो तो कहेगा गर्दन काट दिया, गर्दन काट दिया, है ना। ये चिल्लाने चीखने की बात, कहानी क्या है? ये कांग्रेस पार्टी की ही गलती है। किसी भी पॉलिटिकल पार्टीज के अकाउंट्स के ऊपर कोई इनकम टैक्स नहीं लगता, लेकिन पॉलिटिकल पार्टीज को अपना रिटर्न भरना होता है। रिटर्न आपने भर दिया, चूंकि आप पॉलिटिकल पार्टी है, आपको कोई टैक्स नहीं देना होगा। लेकिन आपको तो लगता है कि देश पे आपकी बपौती है, आपने रिटर्न नहीं भरा तो कार्रवाई नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? और कार्रवाई हो रही है तो आप उटपटांग झूठ झूठ चीजें जो है आप कह रहे हो, अब लीजिए, क्यों नहीं जाकर के कहे my Lord आपने डेमोक्रेसी की हत्या कर दी। जाइए, अभी हाई कोर्ट खत्म हुआ, सुप्रीम कोर्ट जाइए, सुप्रीम कोर्ट में भी यही होगा, ऑलरेडी ये लोग पहले जा चुके हैं। तो ये एक झटका इसलिए क्योंकि इन लोगों को आदत पड़ गई है झूठ बोलने की, अफवाह फैला करके राजनीति करने की। अच्छा है कोर्ट इन लोगों के इस तमाम साजिशों को जो है वो एक्सपोज करती है।
हम्म और अब बात महाराष्ट्र में इंडी गठबंधन की। पंजाब, पश्चिम बंगाल और केरल के बाद अब महाराष्ट्र में भी इंडी गठबंधन टूटता दिख रहा है। महाविकास अघाड़ी की पार्टियां अलग-अलग अपने उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर रही हैं। उद्धव ठाकरे की पार्टी ने सत्रह उम्मीदवारों की सूची की घोषणा कर दी। इसके साथ ही कांग्रेस ने इनमें से दो सीटों पर दावा किया। कांग्रेस नेता संजय निरुपम ने बेहद तीखे शब्दों में इसका विरोध किया। वहीं शरद पवार ने मौजूदा हालात पर नाराजगी जताई है। शरद पवार का कहना है कि उद्धव ठाकरे और कांग्रेस ने गठबंधन धर्म का पालन नहीं किया। नाराज हो गए हैं शरद पवार।
देखिए, सारे लोग नाराज होंगे क्योंकि आप गठबंधन में हैं तो सारे डिसीजन जो है मिल बैठ के ही लिया जाता है। ये गठबंधन कैसा गठबंधन कि हर आदमी अपने हिसाब से डिसीजन ले रहा हो, तो ये डिसीजन तो चलेगा नहीं। अगर आपने एक टीम बनाई है तो पहली चीज उनमें कप्तान भी होना चाहिए। मीटिंग में आपको तय करना है कौन बॉलिंग करेगा, कौन बैट्समैन होगा, कौन क्या करेगा, क्या, वो तो तैयार जो टीम का एक स्पिरिट होता है। अब सब आदमी अपने अपने हिसाब से डिसीजन लेने लग जाए कि टॉस जीतने के बाद बैटिंग करना है तो आधे लोग बोलेंगे नहीं नहीं आधा बॉलिंग करेगा आधा बैटिंग करेगा। और जब ये फैसला हो जाए भाई बैटिंग करना है तो मालूम चला कि पांच पांच खिलाड़ी जो है वो पैट पहन करके मैदान में कूद गया हो कि हम ही ओपनिंग करेंगे। यही हो रहा है। दूसरी तरफ देखिए क्या हो रहा है। गोविंदा आज जो है वो शिंदे साहब से मिले, मुंबई के किसी सीट से लड़ने वाले, खबर आ रही है। आपके अच्छे अच्छे लीडर्स जा रहे हैं उधर। इस विकास अघाड़ी ये जो बनाया था, कहीं का ईट कहीं का रोड़ा, ये खंड खंड विखंड हो रहा है। दूसरी चीज जो सबसे खतरनाक है विपक्ष के लिए, इंडिया अलायंस के लिए, वो ये पब्लिक परसेप्शन में आपकी साख जो है बिल्कुल रसातल में चली गई है कि आप तो चुनाव लड़ने लायक नहीं बचे हो।
जनता वोट आपको दे तो किस बात के लिए दे? ये पब्लिक परसेप्शन जो बन रहा है वो बहुत ही खतरनाक है हिंदुस्तान के विपक्ष के लिए।
जी, आखिरी खबर में बात 600 वकीलों के लोकसभा चुनाव की गहमा-गहमी और अरविंद Kejriwal की गिरफ्तारी के बाद जारी बचाव के बीच देश भर के 600 से अधिक वरिष्ठ वकीलों ने सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को एक चिट्ठी भेजी है। इसमें लिखा गया है कि देश में लोगों का एक वर्ग न्यायपालिका पर दबाव बनाने की कोशिश कर रहा है। वकीलों ने आरोप लगाया है कि राजनीतिक मामलों में न्यायपालिका पर दबाव बनाने, न्यायिक प्रक्रिया को प्रभावित करने और अदालत के आदेशों को गलत ठहराने के बेतुके तर्क दिए जा रहे हैं। बाकायदा एजेंडा चलाया जा रहा है। 600 वकीलों ने चिट्ठी लिखी है।
बिल्कुल सही पत्र है ये। हरीश साल्वे साहब है, इसमें मनन साहब है, कई बड़े-बड़े वकील हैं। क्या है इशारा? हालांकि उसमें नाम नहीं लिया गया, लेकिन उसको एक्सप्लेन करना हमारा धर्म है। यह दरअसल कपिल सिब्बल, मनु सिंघवी और वो जो टुकड़े टुकड़े गैंग के लिए पैरवी करने वाले, ये वो लोग जो रात के अंधेरे में आतंकवादियों के लिए सुप्रीम कोर्ट खुलवाने का काम करते हैं, जो हिंदू धर्म से नफरत करते हैं, जो चाइनीज और पाकिस्तानी विचारधारा को जो है वो आगे बढ़ाते हैं। इस तरह के लोगों ने सुप्रीम कोर्ट, पहले भी कोई नई बात नहीं है, सुप्रीम कोर्ट के जजेस के ऊपर, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर ये लोग कार्टून बनाते हैं। इनके फेवर में फैसला आ जाए तो न्याय है, और इनके खिलाफ फैसला चला जाए तो उस जज की ऐसी की तैसी कर देते हैं। जज कोई फैसला सुनाने वाले हैं, तीन दिन पहले से कैंपेन चालू हो जाएगा, अरे ये तो जज बिका हुआ है, ये है वो है। सोशल मीडिया का दौर है, कहीं कोई पूरी तरह से एनार्की है। फैसला हो जाता है, फैसले के ऊपर क्रिटिसिज्म करना उसका दलील है, लॉजिक है, कोई बात नहीं, ठीक है। आप जजेस को जो है पॉलिटिकल एक्टिविस्ट की तरह आप अटैक करेंगे तो जुडिशरी की साख बचेगी नहीं। और ये काम आप दबाव डालने के लिए करते हैं, और कई केसेस में, और नाम लेना ठीक नहीं होगा, ये दिखता भी है कि जजमेंट अंडर प्रेशर लिया गया है, हकीकत कुछ और होता है, सच्चाई बिल्कुल आंख के सामने तैर रही होती है, लेकिन फिर भी कुछ प्रेशर हो जाता है। जज साहब उस, उसको कहते हैं उस पचड़े में, उस लफड़े में नहीं पड़ना चाहते, इसलिए कुछ और जजमेंट दे देते हैं। ये हकीकत है।
तो ये जज, ये जो लेटर आया है, लेटर को तो दो पेज का है, वो बहुत ही इधर उधर से लिखा गया है। It must be investigated. इस तरह के वकील कौन हैं, उनका नाम भी आना चाहिए। They must be named and they must be shamed.
बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश और विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital tv. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, capital tv को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।